Hello everyone, welcome back to my channel. So भाई, मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आप सबके साथ हॉस्पिटल बेबी बैग की डिटेल्स शेयर की थी कि अगर आपका शेड्यूल सी सेक्शन प्लान्ड है तो आप अपने बेबी बैग में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं जिससे आपके हॉस्पिटल के तीन से चार दिन आराम से गुजर जाएंगे। वैसे तो उस वीडियो में मैंने आप सबके साथ जो भी डिटेल्स शेयर की हैं वो ना सिर्फ सी सेक्शन वालों के लिए है बल्कि normal delivery वाले भी उसे आराम से फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि भाई कभी-कभी इनिशियल स्टेज पे आपको पता नहीं होता कि आप नॉर्मली डिलीवर करोगे या सी सेक्शन के थ्रू डिलीवर करोगे। कभी-कभी doctor हमें you know आसरा देते हैं कि हम नॉर्मली आराम से डिलीवर कर लेंगे और हम दिमाग में भी यही सोच कर जा रहे होते हैं कि भाई हम नॉर्मली डिलीवर करेंगे और इतनी ज़्यादा चीज़ें अपने बैग में इंक्लूड नहीं करते। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ लेडीज़ का इमरजेंसी में सी सेक्शन करना पड़ जाता है तो उन्हें फिर मज़ीद चीज़ें रिक्वायर्ड हो जाती हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप बेबी बैग बनाएं या मदर बैग बनाएं, दोनों को ही सी सेक्शन के हिसाब से दिमाग में रख कर बनाएं ताकि जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें आप अपने बैग में डाल रहे हैं वो आपको यकीनन काम ही आएंगी। तो जी बेबी के साथ साथ एक दूसरा जो बहुत इम्पोर्टेंट इंसान होता है वो होती है जी उसकी माँ, जो उसे दुनिया में लेकर आ रही होती है, सारी तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रही होती है। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब आप हॉस्पिटल जाने की तैयारी करें तो बेबी का बैग बनाने के साथ साथ मदर बैग भी ज़रूर बनाएं। सो भाई अगर आपकी c section delivery होने वाली है और doctor ने आपको डेट दे दी है कि इस दिन आपका सी सेक्शन होगा और आपको अभी तक समझ नहीं आ रहा कि अपने बैग में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड करें, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सो भाई सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप अपने मदर बैग में इंक्लूड करें वो है जी सैनिटरी नैपकिन्स। जी हाँ, अ, अच्छे ब्रांड के सैनिटरी नैपकिन्स अपने बैग में ज़रूर इंक्लूड करें। वैसे तो हॉस्पिटल वाले आपको आफ्टर डिलीवरी चाहे नॉर्मल हो या सी सेक्शन वो आपको सैनिटरी नैपकिन्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं, लेकिन फिर भी अच्छा रहता है कि आप अपने कंफर्ट के हिसाब से जो सैनिटरी पैड्स आप यूज़ करते हैं वो अपने मदर बैग में ज़रूर इंक्लूड करें, क्योंकि हॉस्पिटल से जो मैटरनिटी पैड्स आपको मिलते हैं वो इतने ज़्यादा मेरे हिसाब से कंफर्टेबल नहीं होते। इसलिए आप अपने कंफर्ट के हिसाब से मार्केट में जो बेस्ट मैटरनिटी पैड्स मिलते हैं आप वो अपने साथ ज़रूर लेके जाएं। तो इन केस अगर आपको हॉस्पिटल वाले कंफर्टेबल ना लगें तो आप अपने पास से you know निकाल कर इस्तेमाल कर सकते हैं। और बात अगर मैटरनिटी नैपकिन्स या मैटरनिटी पैड्स की करें तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इनर वेयर्स भी अपने साथ लेकर जाएं। तो आप अपने कंफर्ट के हिसाब से इनर वेयर्स भी रख लें और अपने मैटरनिटी पैड्स भी रख लें। तो भाई इसके अलावा आ जाती हैं आपकी छोटी-छोटी बेसिक चीज़ें, जैसे आपका टूथब्रश हो गया, आपका टूथपेस्ट हो गया, आपका बाल बनाने वाला ब्रश हो गया। ये सारी चीज़ें भी आप अपने मदर बैग में ज़रूर रखें। वैसे कुछ हॉस्पिटल्स में तो वो आपको टूथब्रश और टूथपेस्ट प्रोवाइड कर देते हैं, लेकिन अच्छा रहता है ऑन अ सेफ साइड आप घर से ही अपनी बेसिक ये सारी चीज़ें लेकर जाएं। साथ ही एक हैंड सोप हो गया, सैनिटाइज़र हो गया, हैंड वॉश हो गया, you know face wash हो गया, इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें भी अपने बैग में ज़रूर इंक्लूड कर लें। वैसे ड्यूरिंग पेंडेमिक जब मेरा फ़र्स्ट सी सेक्शन हुआ था तो हॉस्पिटल वालों ने ये सारी चीज़ें एक किट बना के हमें दी थी, लेकिन फिर भी मैं प्रेफर करती हूँ कि आप ये सारी चीज़ें घर से लेकर जाएं क्योंकि इन छोटी छोटी चीज़ों की हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। भाई उसके अलावा एक सॉफ्ट सी कंफर्टेबल सी या तो स्लिपर्स या तो फिर कोई जूती आप ज़रूर अपने मदर बैग में इंक्लूड करें। उसका रीज़न ये है कि सी सेक्शन के नेक्स्ट डे आपको वॉक करने को कहा जाता है और फिर कंटिन्यूस रेगुलर बेसिस पे आपको थोड़ी थोड़ी वॉक करनी पड़ती है, इसलिए अच्छा रहता है कि आप एक कंफर्टेबल सी जूती अपने बैग में रखें जो स्लिप ना हो, पैर में कंफर्टेबली आ जाए और चलते वक्त आपको प्रॉब्लम ना करे। तो भाई चाहे आपका सी सेक्शन हो रहा हो या आप नॉर्मली डिलीवर कर रहे हो, अपने बैग में एक सॉफ्ट सी कंफर्टेबल सी स्लीपर्स या जूती ज़रूर इंक्लूड करें। ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है आपको वहाँ पे मूव करने में हॉस्पिटल में, क्योंकि अक्सर हॉस्पिटल का जो फ़र्श होता है वो थोड़ा सा स्लिपरी होता है, थोड़ा सा इतना ज़्यादा ग्रिप वाला नहीं होता है, इसलिए अच्छा रहता है कि आप अपनी एक कंफर्टेबल सी शूज़ या जूती अपने साथ ज़रूर रखें। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मेरे हिसाब से आपको अपने मदर बैग में ज़रूर इंक्लूड करनी चाहिए वो है जी ब्लैंकेट और पिलो। जी हाँ, होता क्या है कि जब आपका सी सेक्शन का सुन्न आपके पैरों से निचले हिस्से से ख़त्म होने लगता है तो आपको बहुत ज़्यादा ठंड और शिवरिंग महसूस होने लगती है। उसमें जो एक ब्लैंकेट हॉस्पिटल का होता है वो इनफ नहीं होता, तो इसलिए अच्छा रहता है कि आप घर से ही अपना एक ब्लैंकेट साथ में लेकर जाएं। बहुत ज़्यादा मोटा ब्लैंकेट ना लें, बेशक जो एसी ब्लैंकेट्स आते हैं उस तरह का हल्का फुल्का भी एक ब्लैंकेट अपने बेबी बैग में ज़रूर रखें और साथ ही एक नरम सा कंफर्टेबल सा तकिया भी रखें, क्योंकि हॉस्पिटल में जो पिलोज़ आपको दिए जाते हैं वो अक्सर फ़्लैट होते हैं, तो कभी-कभी आपको एक्स्ट्रा पिलो की नीड पड़ती है। तो आप अगर घर में कोई you know तकिया इस्तेमाल करते हैं जो आप कंफर्टेबली जिस पे लेट सकते हैं या पीठ पे रख सकते हैं, तो वो भी ज़रूर अपने मदर बैग में इंक्लूड करें। सो जी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है आपके पहनने के कपड़े। वैसे तो आप दो दिन तक हॉस्पिटल गाउन में ही होते हैं सी सेक्शन वाले, मोस्टली नॉर्मल वाले फिर भी नेक्स्ट डे चेंज कर लेते हैं, लेकिन सी सेक्शन वाले तकरीबन दो दिन तो हॉस्पिटल गाउन में होते हैं, इसलिए घर के कपड़ों की एज सच इतनी ज़्यादा नीड नहीं होती। लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो एक से दो जोड़ी कपड़ा अपने बैग में इंक्लूड कर सकते हैं। और कपड़े कोशिश करें कि बिल्कुल कंफर्टेबल और सीज़न वाइज हों, जैसे बहुत ज़्यादा गर्मियाँ हैं तो आप हल्के कपड़े ही रखें, ज़री गोटे वाले कपड़े ना रखें। अक्सर लोग ये सोच रहे होते हैं कि भाई हॉस्पिटल में कोई मिलने आएगा या you know आ जाएगा तो हम ज़रा अच्छे कपड़े लेकर जाएं हॉस्पिटल में और अच्छे से तैयार होकर बैठें, तो बेशक आप लेकर जाएं, लेकिन मैं यही रेकमेंड करूँगी कि आप सॉफ्ट कपड़ा लें, लेकिन ब्राइट कलर्स लेकर जाएं ताकि अगर कोई आपसे मिलने भी आ रहा है तो आप प्रेजेंटेबल लगें। क्योंकि हॉस्पिटल में होता क्या है, जब आपकी सी सेक्शन डिलीवरी हुई भी होती है तो आप ऑलरेडी इतने ज़्यादा you know antibiotics और इंजेक्शंस खा रहे होते हो कि मेरे हिसाब से तो आपको सर्दी में भी गर्मी का ही एहसास हो रहा होता है। इसलिए अच्छा रहता है कि आप सॉफ्ट और हल्के कपड़े ही हॉस्पिटल में you know ले जाएं और वही इस्तेमाल करें ताकि आप भी कंफर्टेबल रहें और अगर आप बच्चे को फीड भी करा रहे हैं तो वो भी आप आराम से करा पाएँ। इसके अलावा आप कुछ ऑप्शनल चीज़ें भी अपने बैग में रख सकते हैं, यानी ये ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें और अगर आपको इनकी नीड महसूस हो तो डेफ़िनेटली आप इन्हें भी अपने मदर बैग में इंक्लूड कर सकते हैं। पहली चीज़ आ जाती है जी नर्सिंग ब्रास। जी हाँ, बहुत सारे जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो आपको रेकमेंड करेंगे कि आप नर्सिंग ब्रास ज़रूर ख़रीदें और नर्सिंग ब्रास ज़रूर लेकर जाएं, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से इनकी ज़रूरत इतनी भी ख़ास नहीं होती। अगर आपके पास है तो बेशक आप इसे अपने बैग में रख लें और अगर आपके पास नहीं है तो इनके बिना भी आराम से गुजारा हो जाता है। सेकंड आ जाती हैं जी इस तरह की डिग्निटी शीट्स। अगर आप चाहें तो 10 से 12 डिग्निटी शीट्स अपनी मदर बैग में इंक्लूड कर सकते हैं। डिग्निटी शीट्स बेसिकली आपको दोनों ही चीज़ों में काम आ जाएंगी, बच्चे के नीचे रखने में भी काम आ जाएंगी और अगर आपका सी सेक्शन हो रहा है तो वो आप अपने नीचे भी रख सकते हैं ताकि आपका भी बिस्तर ख़राब ना हो और बच्चे का भी बिस्तर ख़राब ना हो। लेकिन फिर वही बात है कि डिग्निटी शीट्स मोस्टली जो हॉस्पिटल वाले होते हैं वो प्रोवाइड कर देते हैं, इसलिए इनकी भी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। अगर इनकेस आपको बहुत ज़रूरत महसूस हो तो आप हॉस्पिटल की फ़ार्मेसी से ख़रीद सकते हैं। तीसरी चीज़ जो आप अपने बैग में डाल सकते हैं अगर आप चाहें तो वो है जी स्नैक्स और पानी। जी हाँ, आप चाहें तो बिस्किट हो गई, ग्रीन टी हो गई, इस तरह की जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं वो अपने बैग में रख सकते हैं ताकि आपके साथ जो अटेंडेंट आ रहा है उसको अगर रात में भूख लग रही है या कुछ हो रहा है तो वो भी खा सकता है। और आफ्टर सी सेक्शन अगर आपको अलाउ किया जाता है तो आप भी इंस्टेंटली वहाँ से बिस्किट या चाय या ब्रेड जो भी है वो खा सकते हैं। वैसे तो मोस्टली हॉस्पिटल वाले टाइम से आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड कर देते हैं, लेकिन अक्सर मेरे साथ ऐसा हो रहा था कि हॉस्पिटल में क्योंकि कोविड डेज़ चल रहे थे तो वो बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड खाना दे रहे थे, फिर आप बच्चे को फीड भी करा रहे होते हो तो आपको मिडनाइट कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत हल्का फुल्का चाहिए होता है। सो I will recommend कि अगर आपको नीड महसूस हो तो आप अपने बैग में थोड़े बहुत बिस्किट और स्नैक्स और पानी ज़रूर रखें। और चौथी चीज़ जो आप अपने बैग में डाल सकते हैं जो आपको थोड़ा सा अच्छा महसूस कराएगी वो है जी परफ्यूम और मेकअप। जी हाँ, अगर आप बहुत ज़्यादा शौकीन हैं अच्छा प्रेजेंटेबल लगने के हॉस्पिटल में भी तो आप आ, अपना मेकअप और अपना परफ्यूम भी अपने साथ मदर बैग में इंक्लूड कर सकते हैं।
मेरा एक्सपीरियंस क्योंकि फ़र्स्ट सी सेक्शन का इतना अच्छा नहीं था, मैं बहुत ज़्यादा सिवियर पोस्टपार्टम डिप्रेशन में थी, इसलिए मुझे तो बिल्कुल ही होश नहीं था, ना ही तैयार होने का, ना ही परफ्यूम लगाने का। सो मेरी तो सिचुएशन बहुत ही वर्स्ट थी, लेकिन मैंने अक्सर लेडीज़ को देखा है कि वो बहुत ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगना पसंद करती हैं ड्यूरिंग सी सेक्शन भी, आफ्टर सी सेक्शन भी। सो अगर आप उन्हीं ख़वातीन में से हैं तो आप अपने बैग में एक अच्छा सा परफ्यूम भी रख लें और थोड़ा बहुत मेकअप भी। तो जी ये थी मेरी तरफ से रिकमेंडेड वो चीज़ें जो अगर आप अपने मदर बैग में इंक्लूड नहीं भी करेंगे तब भी आपका गुजारा आराम से हो जाएगा। तो ये टोटली डिपेंड्स कि आप इन्हें अपने बैग में रखना चाहते हैं या नहीं रखना चाहते। लेकिन आगे जो चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ उन्हें आपने ज़रूरी अपने बैग में इंक्लूड करना है और बिल्कुल भी उन्हें मिस नहीं करना। तो जी सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपने अपने मदर बैग में डालनी है वो है आपकी मेडिकल फ़ाइल। जी हाँ, आपने याद से अपने सारे मेडिकल डॉक्यूमेंट, सारी रिपोर्ट्स, आपका ब्लड कार्ड, आपका हॉस्पिटल कार्ड, इंश्योरेंस कार्ड, सब कुछ अपने बैग में एक फ़ाइल बनाकर ज़रूर रख लेना है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई आपका चार्जर और आपका फ़ोन। जी हाँ, हॉस्पिटल में आपको इन दोनों चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और आपके साथ जो अटेंडेंट होता है उसे भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। इसलिए मेक श्योर करें कि आप अपने मदर बैग में अपना चार्जर और अपना फ़ोन ज़रूर डाल लें। तो जी तीसरी चीज़ आ जाती है इम्पोर्टेंट आपके ग्लासेस। अगर आप ग्लासेस लगाते हैं, आपको नंबर आए हुए हैं आँखों में, तो आप ज़रूर अपने ग्लासेस भी अपने बेबी बैग में इंक्लूड करें, क्योंकि दो से तीन दिन कंटिन्यूसली ग्लासेस ना लगाने से आपको हेडेक हो सकता है, इस तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो ज़रूर अपने चश्मे को भी अपने बैग में डाल लें। तो भाई ये थी मेरी तरफ से रिकमेंडेड कुछ बेसिक सी चीज़ें जो आप अपने मदर बैग में ज़रूर इंक्लूड करें, जो मैंने भी अपने मदर बैग में इंक्लूड की हैं। और प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको जो बेबी बैग वाली चीज़ें बताई थी, मैंने वही बेबी बैग वाली चीज़ें भी अपने बैग में इंक्लूड की हैं। तो इसके अलावा आप जो भी चीज़ें डाल लेंगे अपने बैग में वो एडिशनल होंगी। चलें जी, इसी के साथ करती हूँ वीडियो को एंड। उम्मीद करती हूँ मेरी ये छोटी सी वीडियो आपके काम आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी आपके काम आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। दुआओं में याद रखें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।